हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class seven book R S Aggarwal chapter twenty mensuration exercise twenty F के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। स्टूडेंट्स, हम इस वीडियो में Question 14, 15 और 16 को सॉल्व करेंगे। ये Exercise-20F की फोर्थ वीडियो है। बाकी सभी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर आप Class-7 के किसी भी चैप्टर्स की वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहाँ से देख सकते हैं। अगर आपको कोई वीडियो वहाँ से नहीं मिल रही है तो Class-7 की प्लेलिस्ट में जाकर चैप्टर वाइज सारी वीडियोस हैं, वहाँ से देख सकते हैं। स्टूडेंट, Class-6 के भी चैप्टर्स की वीडियो हमने बुक RS Aggarwal की इस वीडियो चैनल पे अपलोड की है, अगर वो देखना चाहते हैं तो Class-6 की प्लेलिस्ट में चैप्टर वाइज आप वीडियोस देख सकते हैं, देख सकते हैं। Question 14, a horse is tethered to one corner of a rectangular field 60 metre by 40 metre by a rope 14 metre long. On how much area can the horse graze? अब स्टूडेंट्स, यहाँ पर दिया हुआ है कि एक जो रेक्टेंगुलर फील्ड है, ठीक है, वो 60 मीटर उसकी लेंथ है और 40 मीटर ब्रेथ है। ये सारी फिगर बनी हुई है यहाँ पर। अब वो कहते हैं कि एक कॉर्नर में एक जो घोड़ा है वो 40 मीटर लॉन्ग रस्सी से बंधा हुआ है, ठीक है ना। अब उसने ग्रेज करना है तो कैसे करना है, जिस इसका जो, जो रस्सी की जो है लेंथ कितनी है, 40 मीटर है, तो घोड़ा कैसे ग्रेज करेगा। अब स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्या दिया है हमें, रेक्टेंगुलर जो फील्ड है इसकी लेंथ और ब्रेथ दी हुई है, तो घोड़ा सिर्फ इतने एरिया में ग्रेज करेगा। देखो यहाँ से अगर हम इसको देखेंगे तो ये हमारा सर्कल ऐसे बनेगा, ठीक है ना, ये सर्कल हमारा ऐसे बनेगा। तो यहाँ पर कौन सा लगेगा, ए, ये एरिया निकालना है हमने, तो इसलिए यहाँ पर कौन सा लगेगा, सर्कल, एरिया ऑफ सर्कल लगेगा, जिसका होता है पाई आर का स्क्वायर। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर हमारे पास ये सिर्फ क्वाड्रेंट है, ठीक है ना, फोर्थ पार्ट है सर्कल का। तो हमने क्या करना है, इसमें पाई आर स्क्वायर लगा के इसको वन अपॉन फोर से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। जैसे हिंट में दिया भी हुआ है, तो आपने सबसे पहले ऐसे लिखना है, let A B C D the rectangular field in which A B 60 metre and B C 40 metre. ये सारा दिया हुआ है यहाँ पर, आप यहाँ पर भी लिख सकते हैं, let A B C D is the rectangular field which मतलब कि लेंथ 60 मीटर एंड uh, जो ब्रेथ है 40 मीटर, ठीक है। Let the horse be tethered to corner, यहाँ पर A by a 14 metre long. आप अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं, आपने ये इसको मेंशन करना है। Then it graze through a quadrant of a circle of radius 14 metre. अब स्टूडेंट इसमें क्या है, जो ये जो घोड़े का जो लेंथ दी है ना रस्सी से जिससे बंधा हुआ घोड़ा, तो उस रस्सी की जो लेंथ दी है उसको हम क्या कहेंगे, रेडियस लेंगे, ठीक है। तो ये सारे आपने अपनी कॉपी में लिख लेना है। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ अब यहाँ पर हमारे पास क्या फार्मूला लगेगा, पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना। तो हमें यहाँ पर लिखना है रिक्वायर्ड एरिया या horse can the graze, a horse, a horse can graze, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लगाया पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब स्टूडेंट्स हमने इसको भी देखना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है, जैसे हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में सॉल्व किया था वैसे ही अब हमने इसका क्वाड्रेंट पार्ट लेना है, ठीक है ना, क्योंकि ये पूरा सर्कल ऐसे बनेगा और सिर्फ ये पार्ट जो है यहाँ पर, अ, ये जो है हाईलाइट किया हुआ है, ठीक है ना, शेडेड है। तो हमने अब इस, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास क्या है, एक इसकी रेक्टेंगुलर फील्ड की लेंथ और ब्रेथ दी हुई है, लेंथ और ब्रेथ दी हुई है ना, तो इसलिए फिर हम इसी पार्ट को लेंगे, ठीक है। तो अब ये कौन सा पार्ट है सर्कल का, वन फोर्थ पार्ट है, तो हम इसको वन फोर्थ पार्ट से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। अब हम इक्वेशन बना लेते हैं। पाई कितना है, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। अब रेडियस कौन सा हो गया इसका, ये फोर्टीन मीटर, ठीक है ना, ये इसका फोर्टीन मीटर है, ये है रेडियस। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई फोर्टीन मल्टीप्लाई फोर्टीन, अब सेवन टू ज़ा फोर्टीन, टू टू ज़ा फोर और टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो हमारे पास कितना आ गया, ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई सेवन। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ गया, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फोर वन कैरी, one hundred fifty four square metre आ गया। तो आंसर में आप लिख भी सकते हैं, a horse can graze, can graze one hundred fifty four square metre area, ठीक है स्टूडेंट्स। इस तरह आपने Question 14 को सॉल्व करना है। अब हम Question 15 करेंगे। Question 15 में क्या है कि in the given circle, in the given figure, sorry, a circle of, uh, diameter 21 centimetre is given. मतलब कि इसका जो डायमीटर है ना, इस सर्कल, बड़े वाले सर्कल का कितना है, 21 सेंटीमीटर है। अब कहते हैं inside the circle two circle है इनसाइड, ये वाले, ये वाले, ठीक है, विद डायमीटर। ये क्या है, इस सर्कल का टू अपॉन थ्री है जो बिग सर्कल का दिया हुआ है, और इस सर्कल जो डायमीटर है ये, अ, वन अपॉन थ्री है बिग सर्कल, मतलब 21 सेंटीमीटर का। अब as shown the given figure find the area of shaded area, हमने इस एरिया का निकालना है। अब देखो स्टूडेंट, क्वेश्चन आपको समझ आ गया कि हमने क्या करना है, पहले बिग सर्कल का एरिया निकालेंगे और फिर उसके बाद इन दोनों सर्कल का एरिया निकालेंगे, इन दोनों सर्कल को ऐड करके जो आएगा उसमें बड़े वाले एरिया से माइनस कर देंगे, ठीक है। तो अब पहले हमारे पास क्या है, जो डायमीटर है, पहले तो अब हमारे पास एरिया का फार्मूला क्या होता है, एरिया का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर होता है। तो पहले हम क्या करें, डायमीटर को रेडियस में कन्वर्ट करेंगे। तो Question 15 में हम लिखेंगे, पहले क्या है, diameter of a big circle, diameter of a big circle, वो कितना दिया हुआ है, 21 सेंटीमीटर। अब इसका हम रेडियस निकाल देंगे। रेडियस निकालने क्या करेंगे, इसको 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखो डायमीटर कैसे होता है, ये होता है ना, तो ये क्या है, टू आर है, तो हम इसके ये एक रेडियस ये है, इन दोनों रेडियस को मिलकर मिलाकर एक रेडियस बनता है, तो इसको हम 2 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर देखो ना, अब काटोगे तो ये डेसिमल में कन्वर्ट हो जाएगा, तो हम इसको एज इट इज़ लिख देंगे। फिर हम लगाते हैं क्वेश्चन को इजी करने के लिए, ठीक है। अब हम area of a big circle, तो उसका क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, तो पाई की वैल्यू है twenty two upon seven, twenty one upon two multiply twenty one upon two, ये हमने यहाँ पर लिख दिया रेडियस। अब हम देखते हैं किस पे कटेगा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ठीक है ना। अब टू इलेवन ज़ा ट्वेंटी टू, आगे ये किसी पे नहीं कट रहा, तो हम क्या करेंगे, 21 को 3 से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास आ गया 63, और 63 को हम 11 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 3636, तो कितना आ गया 693 अपॉन टू सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारा क्या आ गया, एरिया आ गया। अब हम निकालते हैं जो छोटे सर्कल है ना, इनका एरिया निकालते हैं। अब इनका डायमीटर क्या है, जो बड़े वाले ये सर्कल, इसको दे देते हैं सर्कल 1, ठीक है, ये नाम दे दिया इसको सर्कल 1, ये है सर्कल 2। अब सर्कल 1 का डायमीटर पहले हम निकालेंगे, तो डायमीटर ऑफ सर्कल 1, ठीक है। अब ये क्या है, टू अपॉन थ्री, ये बिग सर्कल का जो दिया हुआ है 21 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर लिखेंगे two upon three multiply twenty one, three seven ज़ा ट्वेंटी वन, तो कितना आ गया, टू सेवन ज़ा फोर्टीन सेंटीमीटर आ गया। ये हमारा डायमीटर आया है, ठीक है ना, ये इसका डायमीटर आया है यहाँ से लेके यहाँ तक। अब हम इसका रेडियस निकालेंगे। रेडियस कैसे निकलेगा, इसको कर देंगे 2 से डिवाइड, तो ये आराम से हो रहा है, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो हम इसको पूरा 7 सेंटीमीटर लिख देंगे यहाँ पर। अब एरिया निकालेंगे, area of a circle 1, तो कितना आएगा, pi r square twenty two upon seven multiply seven multiply seven, seven से सेवन कट गया, अब सेवन टू ज़ा फोर्टीन, one hundred fifty four centimetre square आ गया, ठीक है। अब हम डायमीटर ऑफ सर्कल 2 निकालते हैं, सर्कल 2। अब इसका डायमीटर कितना है, one upon three of big circle, जो बिग सर्कल का डायमीटर है, तो one upon three multiply twenty one, three seven ज़ा ट्वेंटी वन, तो इसका जो डायमीटर आया 7 सेंटीमीटर आया। अब हमने रेडियस करना है, रेडियस निकालना है, तो रेडियस के लिए हम क्या करेंगे, इसको 2 से डिवाइड कर देंगे। अब ये देखो डेसिमल में कन्वर्ट कर देंगे तो हम इसको अभी नहीं काटेंगे, ठीक है। अब, अब एरिया निकालते हैं, एरिया ऑफ अ सर्कल, ठीक है। अब एरिया ऑफ सर्कल 2, तो क्या करेंगे, पाई आर का square seven upon two, seven upon two, seven से सेवन कट गया, इलेवन आ गया यहाँ पर, इलेवन सेवन ज़ा seventy seven upon two centimetre square. अब स्टूडेंट्स हम क्या करेंगे, अब हमें पता है इन दोनों का एरिया हम ऐड करेंगे, तो हम यहाँ पर लिखेंगे एरिया ऑफ, कुछ भी लिखते हैं, area of two circles, area of in two circle in inside the big circle, area of two circle inside the big circle, ठीक है ना। ये हमने यहाँ पर लिख दिया। इसको हम अलग निकालते हैं, इन दोनों सर्कल का इनको ऐड कर देते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या है हमारे पास, area of one circle, area of circle one, ठीक है, इनको हमने ऐड करना है एरिया ऑफ सर्कल टू, ठीक है। अब एरिया ऑफ सर्कल वन कितना है, वन हंड्रेड फिफ्टी फोर, और एरिया ऑफ सर्कल टू कितना है, सेवेंटी सेवन अपॉन टू। अब यहाँ पर हम एलसीएम लेंगे तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई, क्योंकि यहाँ पर टू आएगा तो वन फिफ्टी फोर को टू से मल्टीप्लाई किया तो eight two five nine zero one carry two one ज़ा टू थ्री, तो प्लस सेवेंटी सेवन। अब हमारे पास कितना आ गया, seven plus eight fifteen, three hundred eight को सेवेंटी सेवन, हाँ सेवन प्लस एट फिफ्टीन, तो ये आ गया हमारे पास three eighty five upon two square centimetre, ठीक है। अभी हम इसको काटेंगे नहीं, क्योंकि अगर काटेंगे तो डेसिमल में कन्वर्ट होगा, ठीक है। अब हमने लेना है, अब हमने निकालना है area of shaded region. The area of shaded region वो कैसे निकलेगा, जो एरिया ऑफ बिग सर्कल या आउटर सर्कल जो भी लिखना चाहते हो, area of big circle minus area of inside circles, inside circles, ठीक है। अब एरिया ऑफ बिग सर्कल कितना आया हमारा, यहाँ पर बिग सर्कल का आया था six ninety three upon two square centimetre, six ninety three upon two, ठीक है, माइनस अब एरिया ऑफ ये, ये हमने अभी निकाला था ना three eighty five upon two, तो ये हम माइनस कर देंगे, ठीक है ना। अब ये देखो मैंने आपको कहा था यहाँ पर आपने डेसिमल में नहीं कन्वर्ट करना, तो देखो अब ये इनका सेम ही है, तो हमने क्या करना है, टू आ गया एज इट इज़, क्योंकि दोनों का आंसर लगे तो टू ही आएगा। अब सिक्स नाइन्टी थ्री में से हमने थ्री एट्टी फाइव को माइनस कर देना है, तो कितना आएगा, थर्टीन में से फाइव लेस गया एट, एट में से एट लेस गया जीरो, सिक्स में से थ्री लेस गया थ्री आ गया, मतलब कि three hundred eight upon two आ गया। अब हम इसको काट लेते हैं, टू वन ज़ा टू, रिमाइंडर वन, टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा एट, तो कितना आ गया वन हंड्रेड फिफ्टी फोर। यहाँ पर क्या था सेंटीमीटर स्क्वायर।
तो हमने सेंटीमीटर स्क्वायर लिख देना है। इस तरह हमने Question 15 को सॉल्व करना है। स्टूडेंट्स अब हम Question 16 करेंगे। Question 16 है, in the given figure of a rectangle plot of land measures 8 metre by 6 metre. मतलब कि एक लैंड है, ये रेक्टेंगुलर फील्ड में, ये इसकी जो लेंथ है 8 मीटर है और ब्रेथ कितनी है, 6 मीटर है। In each of corner there is flower bed in the form of a quadrant of a circle radius 2 metre. अब स्टूडेंट्स यहाँ के इसके जो कॉर्नर में है ये क्वाड्रेंट में है, ठीक है ना, मतलब कि सर्कल का 1/4 है यहाँ चारों कॉर्नर्स में, ठीक है, और रेडियस क्या है, 2 मीटर दिया हुआ है। ये 2 मीटर के रेडियस में यहाँ पर जो है फ्लावर बेड है। Also there is flower bed in the form of circle. अब इस सर्कल में भी जो मिडल में भी एक फ्लावर बेड है, रेडियस 2 मीटर, इसका भी 2 मीटर है। In the middle of the plot find the area of remaining plot. हमने जो इस एरिया, इसका जो है एरिया निकालना है, ठीक है ना। तो अब स्टूडेंट्स यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहले जो है इसका सर्कल का एरिया निकालेंगे, रेक्टेंगल का हम यहाँ पर लगाएंगे फार्मूला, और उसके बाद हम ये वाला जो कॉर्नर्स का है इनका हम रेडियस निकालेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। अब कॉर्नर्स का रेडियस हम कैसे निकालेंगे, हम यहाँ देखो ये क्या है हमारे पास 1/4 है, ठीक है ना, और कितने हैं, 4 है। तो यहाँ पर हम पाई आर स्क्वायर लिखेंगे और साथ में 4 को, ये 4 सर्कल को 1/4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। फिर हमने ये वाला इसका जो एरिया निकालना है पाई आर स्क्वायर के हिसाब से, क्योंकि इन, इनका रेडियस जो है 2 मीटर ही है, तो इन सब का जो आएगा हमारा, इन दोनों का, इनको ऐड करके हमने रेक्टेंगल वाले एरिया से माइनस कर देना है। तो पहले हम लिखेंगे रेक्टेंगल प्लॉट का, ठीक है ना, length of, of a rectangular plot कितना दिया हुआ है, 8 मीटर, ठीक है, या तो डायमेंशन भी ऐसे भी लिख सकते हैं, dimension of rectangular plot. Breadth of a rectangular plot कितना आया, 6 मीटर, तो एरिया कितना आ जाएगा, 8 इंटू 6, 48 स्क्वायर मीटर आ गया, ठीक है। अब हमने क्या निकालना है, कॉर्नर्स के फ्लावर बेड का एरिया निकालना है। अब इनका देखो, इनका एक चीज़ अच्छी है कि इनका जो रेडियस है सबका सेम है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर जो है कॉर्नर का, sorry, radius of, radius of flower bed in corner कितना दिया हुआ है, 2 मीटर, ठीक है, 2 मीटर है। अब इसका एरिया निकालना है, area of flower bed in corners, in 4 corners, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर पाई आर स्क्वायर का फार्मूला लगा दिया, 2/7 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2, ठीक है, रेडियस हमारे पाई आर स्क्वायर हो गया। अब हमने क्या करना है, यहाँ पर 4 मल्टीप्लाई 1/4, क्योंकि हमारे पास 4 क्वाड्रेंट है, ठीक है ना, तो 4 को 1/4 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब 4 से 4 कट गया, आगे ये किसी पे नहीं कर रहा, तो ट्वेंटी टू टू ज़ा फोर्टी फोर टू ज़ा eighty eight, eighty eight upon seven metre square किसका आ गया, ये कॉर्नर वाले जो हैं इनका हमारा एरिया आ गया। अब हमने ये बना है सेंटर वाले का निकालना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर लिखेंगे ये रेडियस तो टू मीटर ही है, तो है एरिया, सॉरी यहाँ पर लिखते हैं area of middle middle flower bed, area of middle flower bed, ठीक है। तो यहाँ पर हम सीधा पाई आर स्क्वायर का फार्मूला लगा देंगे, twenty two upon seven multiply two multiply two. अब ये किसी पे नहीं करता तो इसका कितना आ गया, eighty eight upon seven centimetre square आ गया, ठीक है ना। अब हमारे पास ये दोनों का एरिया आ गया, तो हम क्या करते हैं इन दोनों एरिया को पहले ऐड कर लेते हैं। तो area total area of flower bed, ठीक है, तो कितना आएगा इनको ऐड करेंगे, eighty eight upon seven plus eighty eight upon seven, तो कितना आ गया यहाँ पर सेवन, एट्टी एट ऐड किया तो कितना आ जाएगा, one hundred seventy six centimetre square आ गया। अब ये हमारा आ गया इन दो, इन सब का आ गया एरिया, ठीक है। अब हमने कहना है रिमेनिंग प्लॉट का एरिया निकालना है, area of remaining plot, remaining plot, तो हम क्या लिखेंगे, area of plot, area of plot minus area of flower bed, flower bed, ठीक है। एरिया ऑफ प्लॉट कितना था, forty eight minus one hundred seventy six upon seven, seven आया, फोर्टी एट को सेवन से मल्टीप्लाई करें, सेवन एट ज़ा fifty six, six five carry, seven four ज़ा ट्वेंटी एट प्लस फाइव कितना आ गया, thirty three, three hundred thirty six minus one hundred seventy six. अब माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, minus one hundred seventy six, six से सिक्स जीरो काट दिया। अब यहाँ पर थ्री है, थ्री में से सेवन लेस नहीं कर सकते तो यहाँ से लिया थर्टीन बन गया, थर्टीन में सेवन लेस गया सिक्स और टू में से वन लेस गया वन, तो हमारा आ गया one hundred sixty upon seven आ गया, ठीक है। अब हम ये सेवन के टेबल पे नहीं कटेगा तो सीधा हम यहाँ पर क्या है डिवाइड कर देते हैं रफ में। वन सिक्सटी को सेवन से डिवाइड किया, अब ये किस पे जाएगा, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सिक्स में से फोर लेस गया टू, यहाँ से ऊपर से ट्वेंटी, सिक्स टू ज़ा फोर्टीन अगेन, फिर टेन में से फोर लेस गया सिक्स, आगे कोई डिजिट नहीं है तो यहाँ पर डेसिमल लगाएंगे और यहाँ पर लगाएंगे ज़ीरो, तो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, फिर टेन में से सिक्स लेस गया फोर, अब आगे में जा सकता हूँ यहाँ पर फोर्टी, सेवन फाइव ज़ा फोर्टी, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, ठीक है स्टूडेंट्स। अब यहाँ पर रिमाइंडर फाइव, अब हमारे पास डेसिमल के बाद टू डिजिट तक लेना है, ठीक है। तुम्हारे पास कितना है ट्वेंटी टू पॉइंट एट फाइव, ठीक है, तो ये भी आपका आंसर सही है, बट यहाँ पर हमारे पास क्या है रिमाइंडर बचा है फाइव, तो हम क्या करते हैं इसमें जो हमारा लास्ट डिजिट है इसमें वन ऐड कर देंगे तो ये बन गया ट्वेंटी टू पॉइंट एट सिक्स, ठीक है ना। ट्वेंटी टू पॉइंट एट फाइव भी आपका आंसर सही है और twenty two eight point six सिक्स भी ये आपका आंसर सही है। स्टूडेंट, इस तरह से आपने Question 16 को सॉल्व करना था और हम अब हमने Exercise-20 F के सभी क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। अगर आप, अ, देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहाँ से देख सकते हैं। अगर कोई वीडियो नहीं मिल रही है तो उस Class-7 की प्लेलिस्ट में जाकर चैप्टर वाइज वीडियो दी गई है, वहाँ से देख सकते हैं। अगर Class-7 Book RS Aggarwal के, अ, सोल्यूशन देखना चाहते हैं तो उनका Class-6 प्ले की प्लेलिस्ट में जाकर चैप्टर वाइज सोल्यूशन देख सकते हैं। Thank you for watching.